Hello friends, welcome to CHOPRA'S KITCHEN. स्वागत है आपका। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल लॉकडाउन चल रहा है, तो सब अपने घर में सुरक्षित हैं। तो मैं सबसे, सब लोगों से ये कहना चाहूँगा कि आप अपने घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, क्योंकि लॉकडाउन में जो है नियमों का पालन करना बहुत ज़रूरी है, वरना आप अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। तो चलिए, इस लॉकडाउन में आज मैं lauki ki sabji banane वाला हूँ। rasse wali lauki ki sabji बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है ये। तो इसके लिए जो है हमें ये कुछ सामान चाहिए होगा जो इस प्रकार है। ये दो लौकी हैं इसके लिए, और ये तीन टमाटर लिए हैं मैंने, दो हरी मिर्च है, आठ दस लहसुन की कलियाँ है, एक इंच का जीरा का टुकड़ा है और दो प्याज हैं। तो अब इनको तैयार करने के लिए सबसे पहले मैं प्याज को जो है काट के और इसे ग्राइंड करूँगा मिक्सी में अच्छे से। तो चलिए फिर शुरू करते हैं lauki ki sabji बनाना। तो ये प्याज को मैंने धोकर छोटे-छोटे पीस में काट लिया है। इसमें लहसुन और अदरक और हरी मिर्च भी डाल दी है। अब मैं इसे ग्राइंड कर लूँगा जल्दी से। ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो अब ये इसका पेस्ट बन गया है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना। ये कुकर को मैंने गैस पे रख दिया है। इसे गैस को मीडियम फ्लेम पे रखा है मैंने। अब ये गर्म हो गया कुकर। अब इसमें एक टेबल स्पून सरसों का तेल डाल दीजिए। आप चाहे तो कोई सा भी रिफाइंड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में lauki ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है। अब तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा। अब जीरा जब जीरा जब चटकने लगे अच्छे से तो इसमें मैं थोड़ी सी हींग डाल देता हूँ। थोड़ी सी हींग डाल दीजिए अब, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी सब्जी में। तो ये भी हींग भी अच्छे से सोटे हो गई है। अब हम अपना ये पेस्ट जो बनाया था लहसुन अदरक और प्याज का और हरी मिर्च का, वो इसमें डाल देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम सोटे करेंगे। तो अब इसे सोटे कर लीजिए आप, लगभग पाँच से छः मिनट लगेंगे इसमें। तो ये जो है lauki ki sabji बनाने का बहुत ही आसान और इजी तरीका है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ, क्योंकि ये जो है प्याज जिससे कि लगे ना आपके कुकर में। अब ये टमाटर के भी मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं और मैं इसे ग्राइंड कर लूँगा अच्छे से। तो अब ये मैंने इसमें आधी चम्मच सौंफ डाल दी है। सौंफ आप डालना चाहें तो डाल दें, वरना मत डालें। सौंफ डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इस सब्जी में। तो देखिए प्याज ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। अब इसे भी हम अच्छे से सोटे कर लेंगे।
और साथ ही साथ इसमें मैं ऐड कर दूंगा नमक स्वाद अनुसार। आपको जैसा नमक पसंद है आप वैसा नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब ये नमक भी इसमें ऐड हो गया है अच्छे से। इसे मिक्स करके अब इसे हम अच्छे से पकाएंगे। और ये मैंने लौकी अच्छे से धोकर साफ़ करके इसे जो है काट लिए छोटे-छोटे पीस। देखिए टमाटर का जो है मॉइस्चर जो है हमें बिल्कुल अच्छे से ख़त्म करना है। अब इस बीच ये कसूरी मेथी ले लीजिए थोड़ी सी और इसे जो है इसमें ऐड कर दीजिए इस तरीके से। कसूरी मेथी जो है आप किसी भी सब्जी में डाल सकते हैं, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। लौकी भी अच्छे से मिक्स हो गई है देखिए। अब इसमें हम जो है पानी डालेंगे, क्योंकि हम rasse wali lauki बना रहे हैं। तो आप पानी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। आप किसी को ज़्यादा रस तरी पसंद होती है, किसी को कम तरी पसंद होती है। तो ये मैंने इसमें लगभग दो गिलास पानी डाला है। तो ये जो है अब इसमें ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला खुशबू के लिए, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। कुकर को बंद कर दीजिए, अब इसमें सीटी लगा दीजिए। तो अब इसमें पाँच सीटी आएगी लगभग। तो देखिए ये सीटी आना शुरू हो गई है। लगभग पाँच छः सीटी आने के बाद आप उसे रूम टेम्परेचर पे ऐसे ही छोड़ देना कुकर। तो लीजिए ये रूम टेम्परेचर पे मैंने छोड़ दिया तो कुकर। अब इसे देखिए मैंने ऐसे खोला है और देखिए lauki ki sabji बन के तैयार हो गई है, बिल्कुल अच्छे से पक गई है ये। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं जल्दी से। तो अब इसे जो है मैंने सर्व कर लिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा video बहुत अच्छा लगा होगा और इस lockdown में जो है आप भी घर पे अपना सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए और ऐसे ही video बनाइए, अच्छे अच्छे एक्टिविटीज़ कीजिए, क्योंकि कुछ ना कुछ काम तो करना ही है घर में बैठ के। तो चलिए फिर मिलते हैं जल्दी CHOPRA'S KITCHEN में, लेकर आऊँगा एक और नया video. तो जब तक खाते रहिए, पकाते रहिए और देखते रहिए CHOPRA'S KITCHEN।